अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं ज़का रहमान और आप देख रहे हैं एफ Electronics. तो दोस्तों, आज आप लोगों के लिए जो मैं वीडियो लेके आया हूं, ये एक प्रोजेक्ट हमने इंस्टॉल किया है इकबाल टाउन लाहौर के अंदर। इस प्रोजेक्ट के अंदर जो जो मटेरियल और प्रोडक्ट्स यूज़ हुई हैं उनके बारे में कुछ डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। पैनल्स किस कंपनी के हैं, साइज़ कौन सा यूज़ किया है, स्ट्रक्चर कौन सा है, inverter, बैटरीज, कंप्लीट इंस्टॉलेशन, एक एक चीज़ आपको इसमें डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले अगर बात कर लें हम सिस्टम के अंदर जो पैनल्स हमने इंस्टॉल किए हैं वो 660 वाट के Astroenergy के सोलर पैनल्स हैं। और ये पैनल्स हमने जिस स्ट्रक्चर में इंस्टॉल किए हैं वो स्ट्रक्चर गार्डर का एच बी एम एलिवेटेड स्ट्रक्चर है, जो कि साइट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से एलिवेट किया गया है। और इसके साथ हमने जो inverter यूज़ किया है वो Inverex कंपनी का Nitrox है, जो कि I P sixty five five years की वारंटी के साथ आता है। और इसके साथ हमने Lithium बैटरी भी इंस्टॉल की है। Lithium बैटरी आपको पता है एक तो बहुत ज़्यादा वारंटी होती है, हंड्रेड परसेंट मेंटेनेंस फ्री होती है, फास्ट चार्जिंग सिस्टम है, लॉन्ग लाइफ बैटरी होती है, साइकिल्स बहुत ज़्यादा होते हैं और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपको बहुत सारा बेनिफिट मिल जाता है। मीन्स कि अगर आपने उस पर हैवी लोड यूज़ करना है, शॉर्ट टाइम के अंदर मैक्सिमम चार्जिंग हो सकती है, मैक्सिमम डिस्चार्ज कर सकते हैं। और इसके अलावा जो इनकी कंपेटेबिलिटी है बैटरी की, inverter की, पैनल्स की, ये आपको पता है कि हमारे हर प्रोजेक्ट के अंदर मैं ये डिटेल बताता हूँ कि हम जो inverter यूज़ करते हैं हम उसके साथ कंपेटेबल पैनल्स यूज़ करते हैं। मैंने रिसेंटली वीडियो भी अपलोड की है जिसके अंदर मैंने इस चीज़ को क्लैरिफाई की है कि पैनल्स की क्वालिटी में डिफरेंस नहीं होता, कंपनी वाइज क्वालिटी नहीं होती। पैनल्स की जो कंपेटेबिलिटी है वो कंपनी वाइज inverter को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि मुख्तलिफ कंपनीज़ के पैनल्स हैं। मोस्टली जो साढ़े पाँच सौ वाट है उनके तो तेरह एम्पियर आते हैं, और जो एक दो मॉडल बीच में आ जाता है जिसमें जेड एन शाइन है या ट्रीना ले लें, ठीक है, इसके अलावा ट्विन सेल ले लें, राइजन ले लें, उनके अठारह एम्पियर आते हैं साढ़े पाँच सौ में। छः सौ में और साढ़े छः सौ में तमाम के पैरामीटर सेम होते हैं। और इसी के अकॉर्डिंग हम Nitrox आठ किलो वाट के साथ हमारी मैक्सिमम यही कोशिश होती है कि हम इसके साथ 660 वाट के पैनल्स लगाएं या 600 वाट के पैनल्स लगाएं, जिससे कि इसकी एफिशिएंसी और रिजल्ट अच्छा मिलता है। अभी जो स्ट्रक्चर की इंस्टॉलेशन और वायरिंग है वो कंप्लीट डिटेल्स और inverter, बैटरीज कंप्लीट इसकी इंस्टॉलेशन आपको दिखाते हैं।
हाँ जी, तो व्यूअर्स अभी ये देख सकते हैं आप स्ट्रक्चर की डिज़ाइनिंग जो कि रूफ टॉप के अकॉर्डिंग डिज़ाइन किया गया है। जितनी भी वॉल बाउंड्रीज हैं उनके साथ इनकी सपोर्टें भी लगा दी गई हैं और यहाँ पे जो टाइल्स लगी हुई थी उनको उखाड़ के खड्डे वगैरह करके नीचे लेंटर में इसको ड्रिल किया गया है। और इसके अलावा ये देख सकते हैं आप लाइटनिंग अरेस्टर भी साथ लगा दिए यहाँ पे हमने, और प्रॉपर केबल टाइज के साथ सारी वायरिंग की गई है। गार्डर का स्ट्रक्चर है जो कि साइड के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन किया गया है। जितने भी सिस्टम्स होते हैं इनमें ये तमाम चीज़ें दिखाने का बेसिक मकसद क्या होता है कि जो लोग अपने प्रोजेक्ट्स डिज़ाइन करवा रहे होते हैं, जो लोग स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर रहे होते हैं, उनको एक कंसेप्ट क्लियर हो जाए कि स्ट्रक्चर की डिज़ाइनिंग, सिस्टम की वायरिंग उसका क्राइटेरिया एक्चुअली क्या होता है। तो बेसिक मकसद ये होता है वीडियोस बनाने का और उनको अपलोड करने का, ताकि आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर हों कि जो सिस्टम डिज़ाइनिंग है वो किस हिसाब से होगी। तो नेक्स्ट आपको इन्वर्टर की इंस्टॉलेशन और बाकी तमाम चीज़ें भी दिखाते हैं कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे इस वक्त आपको इन्वर्टर भी मिल जाएगा। प्रॉपर डक्टिंग के साथ सारी इंस्टॉलेशन की गई है, flexi pipe, hot pipe proper use किया गया है। Inverex कंपनी का ये मॉडल है, मेटल डीवी बॉक्स है, Lithium बैटरी है, प्रॉपर डक्टिंग के साथ सारा सिस्टम डिज़ाइन किया गया है। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, आपने मोस्टली प्रोजेक्ट्स में देखा होगा, इन्वर्टर, वायर्स, ये चीज़ें लटकी होती हैं। तो मेन मकसद क्या होता है कि आप लोगों को एक चीज़ क्लियर हो जाए इंस्टॉलेशन डिज़ाइनिंग के हवाले से। Inverex कंपनी का Nitrox सीरीज़ का 8 kilowatt IP65 single phase hybrid inverter है। इस वक्त आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट अढ़ाई बज गए हैं और मौसम भी अच्छा नहीं है। आपने देख लिया कि उसी के अकॉर्डिंग प्रोडक्शन हो रही है, जो कि विंटर भी है उस हिसाब से। और बाकी सिस्टम के अंदर वायरिंग के लिए प्रॉपर डक्टिंग यूज़ की गई है और सिस्टम में जो डीबी बॉक्स यूज़ किया गया है मेटल का डीबी बॉक्स है ये। और इस डीबी बॉक्स के अंदर आपको ब्रेकर्स वगैरह के बारे में बता दें तो ओरिजिनल श्नाइडर के ब्रेकर्स हैं तमाम, क्योंकि अभी कुछ शॉर्टेज भी चल रही है तो लाइट लोड के लिए हमें गैशिया का ब्रेकर यूज़ करना पड़ा है, जो कि ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। लेकिन आपको पता है कि जो कंडीशन चल रही हैं, ब्रेकर कैम्सको का हमने यूज़ किया है जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी का आता है, लेकिन ये बहुत लिमिटेड स्टॉक आता है पाकिस्तान में। लेकिन चेंज ओवर स्विचेस के अंदर ये एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है। तिरसठ एम्पेयर का चेंज ओवर स्विच है, आठ किलो वाट के लोड के अकॉर्डिंग डिज़ाइन किया गया है। हैवी लोड, लाइट लोड दोनों की सेपरेट वायरिंग है, सेपरेट चेंज ओवर स्विचेज हैं, सोलर ब्रेकर्स हैं, ताकि आपके लोड को कि किसी किस्म का सिस्टम को इशू बने तो आपको दोनों वायरिंग, दोनों लोड को बाईपास करके वापडा पे शिफ्ट भी कर सकें, ताकि आपके लिए कोई प्रॉब्लम या कोई इशू ना बने। ये कुछ चीज़ें होती हैं। और सिस्टम में जो बैटरी यूज़ की गई है, Lithium की Li-Power बैटरी यूज़ की गई है, जो कि मोस्टली लोगों लोगों को की क्वेरीज भी होती हैं कि Lithium बैटरीज जो हैं वो बड़ी एक्सपेंसिव होती हैं, लेकिन अगर आप देखें तो ये आपको हंड्रेड परसेंट मेंटेनेंस फ्री मिलती हैं। लाइफ साइकिल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, फास्ट चार्जिंग सिस्टम होता है, लॉन्ग लाइफ बैटरीज होती हैं, वारंटी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपका यूजेज किस तरह का है। तो इनकी एक्चुअली रिक्वायरमेंट थी कि इनको हैवी लोड के लिए बैकअप चाहिए था बेसिकली ज़्यादा, कि एसी वगैरह भी बैटरी पे चलें उस हिसाब से, तो बैटरी बैंक उसके अकॉर्डिंग डिज़ाइन होता है। जो कि मैंने बहुत सारी वीडियोज़ में बताया कि जब आपने लाइट लोड चलाना हो फिर ट्यूबलर बेस्ट है, हैवी लोड चलाना हो तो Lithium बेस्ट है। इसके साथ हमने 125 एम्पेयर का श्नाइडर का ब्रेकर भी यूज़ किया है, जो कि बैटरी के अकॉर्डिंग है। बैटरी जो है वो 100 एम्पेयर की है, तो ब्रेकर 125 एम्पेयर का इसलिए एक्चुअली लगाया है, थोड़ी लिमिट ज़्यादा रखते हैं ताकि ब्रेकर गर्म ना हो अगर आप उसके अकॉर्डिंग लोड भी चलाते हैं। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल देखते रहिए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।